हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं maths, science, SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे ICSE class 6, टॉपिक हमारा है Types of Agriculture। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा आज का chapter Types of Agriculture। Agriculture की बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी कंट्रीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी कितनी सारी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो Agriculture पे ही डिपेंड है। जैसे कि हम बात कर सकते हैं फूड ग्रेन्स Agriculture से आते हैं, फर्नीचर के लिए लकड़ियाँ Agriculture से आती हैं, कितनी सारी मेडिसिन्स Agriculture से आते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, सिल्क, कॉटन, ये सब कहाँ किस पर डिपेंड है? Agriculture. पेपर इंडस्ट्री Agriculture। इस तरीके से Agriculture जो है उसकी हम सभी की लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंस है। इसलिए यहाँ पर हम लोग पहले Agriculture के बारे में थोड़ा सा समझेंगे, उसके बाद आएंगे हम Types of Agriculture। तो Agriculture जो ये वर्ड है, देखते हैं कहाँ से डेराइव्ड हुआ है। ये डेराइव्ड हुआ है लैटिन वर्ड एगर और कल्ट्यूरा को मिला के, ठीक है। एगर जिसका मतलब है क्या? फील्ड, ठीक है, एंड कल्ट्यूरा जिसकी मीनिंग है Cultivation, यानी कि फील्ड पर Cultivation करना। ये इसका पूरा मीनिंग हो गया, ठीक है, कि खेती करना। अब हम लोग बात कर रहे हैं Agriculture, तो Agriculture में सिर्फ खेती करना ही नहीं आता है, देखा जाए तो इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ जो हैं वो शामिल हैं, जैसे एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है, पशुओं को पालना, डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए, मीट के लिए, ठीक है। इसके अलावा पोल्ट्री यानी कि मुर्गी पालन, ठीक है। इसके अलावा हम लोग बात कर सकते हैं कि पॉन्ड्स में जो फिश है उनको पालना, ठीक है। ये सारा क्या है, ये सारी एक्टिविटीज़ जो है ये Agriculture में ही आती हैं। कितनी सारी कंट्रीज़ हैं, Agriculture देखा जाए तो बहुत सारी कंट्रीज़ में वो एज अ ऑक्यूपेशन लिया जाता है। कितनी सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पर प्राइमरी ऑक्यूपेशन जो है वो Agriculture ही है। इंडिया का प्राइमरी ऑक्यूपेशन क्या है? Agriculture है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो Agriculture में लगे हैं, ठीक है। एशिया एंड अफ्रीका की बात की जाए तो ये ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ की लगभग 50% पॉपुलेशन जो है वो Agriculture में ही है। क्या बता सकते हैं कि इंडिया में कितने परसेंट लोग जो हैं वो Agriculture पे डिपेंड हैं? अप्रॉक्स फिफ्टी परसेंट, 58% लोग जो हैं वो Agriculture से ही जुड़े हुए हैं, ठीक है। चलिए तो आगे आते हैं, Agriculture includes a range of activities. इसको हम लोग समझ लिया, हम लोगों ने समझ लिया रेंज ऑफ, रेंज ऑफ एक्टिविटीज़ क्या है। वही डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए, मीट के लिए, पशुओं को पालना, या क्रॉप उगाना, ये सारी चीज़ें। अच्छा, Agriculture की में एक्टिविटीज़ हम लोगों ने देखा बहुत सारी हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मेन कौन सी है, सबसे मेन जो है वो है फूड ग्रेन्स उगाना। क्यों? क्योंकि ये हम सभी की डेली की ज़रूरत है, तो सबसे पहले तो यही आता है, ठीक है। तो फूड ग्रेन्स उगाना, ठीक। Around the world important occupation के रूप में ये है, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया ही, जिसमें से एशिया एंड अफ्रीका ये ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ की बहुत सारी पॉपुलेशन जो है वो Agriculture में ही लगी हुई है। अब बात करते हैं Subsistence farming। इस तरीके की फार्मिंग में जो फार्मर्स होते हैं अपनी स्मॉल पीस ऑफ लैंड पर खेती करते हैं। इस तरीके की जो फार्मिंग होती है इसमें जो फार्मर्स खेती करते हैं वो अपनी और अपनी फैमिली की ज़रूरतें जो है वो पूरी करने के लिए करते हैं खेती। जैसे बात की जाए तो फूड ग्रेन्स में देखा जाए तो राइस है, वीट है, भाई ये क्या है डेली के लिए चाहिए होता है, ठीक है। वेजिटेबल्स डेली के लिए चाहिए होता है, ठीक है। तो इस तरीके की जो क्रॉप्स होती हैं इनको वो ग्रो करते हैं। हम लोग बात करें फर्टिलाइज़र्स, ये लोग कैसे फर्टिलाइज़र्स जो है उनका यूज़ करते हैं। तो फर्टिलाइज़र्स में देखा जाए तो जो नेचुरल होते हैं, ऑर्गेनिक होते हैं, उन फर्टिलाइज़र्स का यूज़ किया जाता है। जैसे कि काउ डंग हो गया, एनिमल ड्रॉपिंग्स हो गया, आ, कह सकते हैं डेड एंड ड्राइड जो प्लांट्स होते हैं वो जो हम लोग कहते हैं ना कंपोस्ट खाद, है ना, तो इन चीज़ों का वो लोग यूज़ करते हैं। अब बात करें इरिगेशन, इरिगेशन के लिए यू ये लोग डिपेंड रहते हैं मानसून रेन पर, ठीक है। तो डिपेंड रहते हैं मानसून रेन पर कि जब मानसून आएगा, बारिश होगी, तब उनकी सिंचाई होगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका Subsistence farming। अब हम लोग बात करते हैं Intensive farming। इस तरीके की फार्मिंग जो है वो स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड पर की जाती है, या ऐसी फार्म फार्मिंग कहाँ पर होती है, जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, ठीक है, ज़्यादा पॉपुलेशन होती है वहाँ पर इस तरीके की फार्मिंग की जाती है। इनका मेन एम जो होता है वो होता है अधिक से अधिक क्रॉप ग्रो करना, ठीक है, अधिक से अधिक क्रॉप ग्रो करना। उसके लिए हाई यील्ड सीड्स सीड्स जो है उनका यूज़ किया जाता है, उसके लिए पेस्टिसाइड्स पेस्टिसाइड्स हो गए, फर्टिलाइजर्स हो गए, ठीक है, इन चीज़ों का काफ़ी यूज़ किया जाता है, ठीक है, जिससे कि क्रॉप अच्छी हो, उसमें कीड़े लग रहे हैं तो भाई उन कीड़ों के लिए पेस्टिसाइड्स का यूज़ कर दिया गया, ठीक है। इस तरीके की जो खेती होती है उस एम क्या रहता है, हाई यील्ड, यानी कि अधिक उपज जो है वो प्राप्त करना या उगाना, यही इनका मेन एम होता है। इस तरीके की जो Agriculture है वो बहुत ही एक्सपेंसिव होती है। क्यों होती है, जैसा अभी हमने बोला हाई यील्ड सीड्स, ठीक है, तो इस हाइब्रिड सीड्स, ठीक है, तो इस तरीके के जो सीड्स खरीद होंगे वो क्या होंगे, वो खरीदने पड़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें सीड्स हो गए, ठीक है, पेस्टिसाइड्स हो गए, फर्टिलाइजर्स हो गए, ये सारी चीज़ें खरीदनी होंगी। इसमें बहुत सारे लेबर्स की ज़रूरत होती है, तो भाई उनको भी कुछ ना कुछ देना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से ये Agriculture जो है वो एक्सपेंसिव होता है। इसकी अगर हम लोग क्रॉप की बात करें तो राइस हो गया, वीट हो गया, शुगर केन हो गया, कॉटन हो गया, इस तरीके की क्रॉप्स इसमें आती हैं, ठीक है। इस Agriculture में जो Intensive Agriculture, अ, farming आपकी है, ठीक है, तो इसमें अगर हम लोग देखें तो साल में दो से तीन क्रॉप जो है वो एक ही लैंड से प्राप्त की जा सकती है। जैसे हम लोग बात करते हैं रबी, खरीफ और जैद, जो हमारे तीन सीज़न की फसलें होती हैं, ठीक है, तो एक ही प्लॉट पे ये तीनों, अ, क्रॉप जो है वो ग्रो की जाती हैं। जैसे हम बात करें खरीफ में, मान लीजिए कि राइस जो है उसको उगा दिया गया, यानी आपका मानसूनी एरिया, अ, मानसूनी टाइम जो है उस टाइम में। फिर आते हैं खरीफ कि आपका नवंबर दिसंबर वाला टाइम जो है उस टाइम में क्या किया गया, उस समय में जो वीट है वो उगा दिया गया, ठीक है, फिर उसकी कटाई हो गई। फिर आपका जो अप्रैल मई वाला टाइम है, मार्च से लेके, अ, मई वाला, ठीक है, तो उस टाइम में क्या है आपका क्यूकम्बर हो गया, ठीक है, जो आपके खीरा ककड़ी है, इस तरीके की क्रॉप जो है वो ग्रो कर दी जाती है। तो यहाँ पर एक ही लैंड पर, ठीक है, वर्ष में दो से तीन फसलें पाई जाती हैं। तो यहाँ पर एम जो है वो इस तरीके से इनका पूरा होता है भाई कि ज़्यादा से ज़्यादा उपज प्राप्त करना। तो इस तरह से क्या होता है, इरिगेशन की हेल्प से Intensive farming में क्या किया जाता है कि साल में दो से तीन फसलें जो है वो उगाई जा सकती हैं। यहाँ पर कुछ मेथड जो है उनको अडॉप्ट किया जाता है, या कह सकते हैं कुछ एक्टिविटीज़ हैं उनके द्वारा ये चीज़ें होती है। जैसे हम कह सकते हैं डबल क्रॉपिंग हो गया, मल्टीपल क्रॉपिंग हो गया, और थर्ड आपका क्रॉप रोटेशन हो गया। अच्छा, ये जो है क्रॉप रोटेशन, ये क्या करता है, जो लैंड होती है उसकी फर्टिलिटी को बनाए रखता है। वरना क्या है, बार बार आप उससे लगातार फसलें जो है वो प्राप्त कर रहे हैं और ऐसे में क्या होगा कि वो लैंड की फर्टिलिटी जो है वो कम हो जाएगी। बट क्रॉप रोटेशन जो है उसको वो मेंटेन रखता है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग ने बात की डबल क्रॉपिंग, मान लीजिए, तो डबल क्रॉपिंग में क्या होता है, डबल क्रॉपिंग में ये होता है कि एक ही टाइम में होने वाली जो फसलें होती हैं उनको किसी एक ही खेत में उगा दिया गया, सारी फसलें नहीं कि उसी सीज़न में जितनी हो रही सारी, ठीक है, मगर एक से अधिक फसल जो है वो वहाँ पर एक से अधिक क्रॉप जो है उसको उगा ग्रो कर दिया गया। जैसे हम बात करें कि ग्राम हो गया, दूसरा मस्टर्ड हो गया, ये दोनों एक ही सीज़न के हैं, तो इन दोनों को क्या किया जाता है, एक ही प्लॉट पे उ-, एक साथ उगा दिया जाता है, ठीक है। अब दोनों तैयार होंगे तो आप जो भी जिसने ग्रो किया उसको डबल फायदे हो गए, ठीक है, कि एक ही लैंड पर उसको ये दोनों चीज़ें मिल गई, ठीक है। तो ये हो गया आपका डबल क्रॉपिंग। हम बात कर सकते हैं क्रॉप रोटेशन की, एक फसल जो है वो तय, उसको ग्रो किया गया, वो तैयार हो गई, उसको उसकी कटाई हुई और उसके बाद दूसरी फसल जो है वो वहाँ पर ग्रो कर दी गई, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या है, मेंटेन भी रखती है फर्टिलिटी को लैंड के, ठीक है। अच्छा, इस तरीके की प्रैक्टिस जो है वो कहाँ पर की जाती है वो समझ लेते हैं। तो ये की जाती है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, चाइना हो गया, जापान हो गया, कोरिया हो गया, मेनली इन जगहों पर की जाती है। इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो हिमालयन रीजन है वहाँ पर इस तरीके की Agriculture जो है वो किया जाता है। कोस्टल एरियाज़ हैं वहाँ पर किया जाता है। Narrower plains of Brahmaputra valley of Assam यहाँ पर किया जाता है। अब देखिए इसमें एक चीज़ और है, कि हाँ सॉइल जो है, हम लोग बात करें कि उसकी जो फर्टिलिटी है वो क्रॉप रोटेशन मेथड जो है, इसकी वजह से क्या है कि वो हेल्प मिलती है, ठीक है, कि वो ख़राब नहीं होने पाती है। लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ इस फसल को ग्रो करने में, ठीक है, इस तरीके की जो फार्मिंग होती है उसमें बहुत सारे, अभी हमने बात की थी पेस्टिसाइड्स का यूज़ होता है, बहुत सारे फर्टिलाइजर्स का यूज़ होता है, तो वो क्या करते हैं, वो मिट्टी में मिलते हैं और इस तरीके से मिट्टी की क्वालिटी जो है वो डाउन होती है। अब बात करते हैं Extensive farming. देखिए जहाँ पर पॉपुलेशन कम होती है बट लैंड बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर Extensive farming की जाती है। हमने अभी क्या बात की, हमने बात की कि पॉपुलेशन कम, लैंड बहुत ज़्यादा। जब लैंड बहुत ज़्यादा है तो यानी कि यहाँ पर मैन पावर जो है वो ज़्यादा चाहिए यहाँ पे खेती के लिए, बट मैन पावर तो कम है, ठीक है, पॉपुलेशन कम है, तो यहाँ का काम कैसे होगा, यहाँ का जो काम होगा मोस्ट ऑफ द वर्क जो होता है वो मशीनों के द्वारा होता है, ठीक है। यहाँ पर देखा जाए तो कंबाइंड हार्वेस्ट जो है उसका यूज़ किया जाता है, उस मशीन का यूज़ किया जाता है और उसके द्वारा क्रॉप ग्रो की जाती है, ठीक है। यहाँ की जो मेन क्रॉप्स होती हैं वीट, मेज़, बार्ले, ये क्रॉप्स जो हैं वो ग्रो की जाती है। अब इनके एरिया की बात हम लोग अगर कर लें कि ऐसी जो भी क्रॉप ग्रो की जाती है, ठीक है, तो इनके लिए देखा जाए तो जो हम लैंड होती है, क्योंकि भाई यहाँ पर क्या है मशीन का यूज़ हो रहा है, तो मशीन के लिए क्या होगा कि जहाँ पर बड़ी-बड़ी लैंड होंगी, ठीक है, जो फील्ड हैं, ठीक है, जो उनके खेत होंगे वो बहुत बड़े-बड़े होने चाहिए, लगभग थाउजेंड से two thousand around, thousand to two thousand around acre, acres में यहाँ पर लैंड जो है वो चाहिए होती है, ठीक है। देखा जाए जो, जो टेम्परेट ग्रास लैंड होते हैं वहाँ पर इस तरीके की फार्मिंग की जाती है। इसके अलावा अगर एरियाज़ की बात करें तो एरियाज़ में आपका साउथ अमेरिका, ठीक है, साउथ अमेरिका का साउथ पार्ट जो है वहाँ पर इस तरीके की खेती की जाती है। यूएसए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, ऐसी जगहों पर इसकी खेती की जाती है। इंडिया में देखा जाए तो आपका है हरियाणा है, पंजाब है, इन जगहों पर Extensive farming की जाती है। अब हम लोग बात करते हैं शिफ्टिंग Cultivation. शिफ्टिंग Cultivation ज़्यादातर देखा जाए तो ये जो फॉरेस्ट होते हैं उन एरियाज में किया जाता है ट्राइब्स के द्वारा, ठीक है, जो ट्राइब्स होते हैं उनके द्वारा शिफ्टिंग Cultivation किया जाता है। जैसा नाम है शिफ्टिंग, तो जो ट्राइब्स होते हैं वो कैसा होता है, वो जंगलों में रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर वो कुछ कुछ टाइम के बाद शिफ्ट होते रहते हैं, ठीक है। जैसे हम देखें अदर Cultivation जो होते हैं कि एक लैंड पर जिसकी लैंड है उसने कुछ टाइम तक वहाँ पर खेती करवाई, तो ऐसा नहीं होता वो दूसरी जगह गया, ठीक है, वो उसी जगह पर ही हमेशा खेती करवाता है, बट यहाँ पर क्या है शिफ्ट होते रहते हैं, ठीक है। तो ये जो ट्राइब्स होते हैं उनके द्वारा ये की जाती है। वो लोग क्या करते हैं, एक किसी जंगल में गए और उन्होंने कोई लैंड देखी और वहाँ पर क्या होता है, जो पेड़ पौधे होते हैं उनको काट दिया जाता है, जो ट्री हैं, प्लांट्स हैं, उन सभी को पूरी तरह से काट दिया जाता है।
उसके बाद क्या किया जाता है, जो पोर्शन लैंड से लगा हुआ रहता है उन सबको क्या किया जाता है, जला दिया जाता है, ठीक है। अब क्या हुआ, उनके जलने से जो ऐश होती है वो यहाँ पर फर्टिलाइजेशन का काम करती है लैंड के लिए, ठीक है। वो क्या करेगी, लैंड के लिए फर्टिलाइजेशन का काम करेगी। दूसरा रेन जो है वो मिल जाती है। तो इस तरीके से वो लोग क्या करते हैं, क्रॉप ग्रो करते हैं। अब कुछ टाइम तक वो वहाँ पर रहते हैं, लेकिन एक टाइम के बाद क्या होता है, इस चीज़ को इसको कहा जाता है स्लैश एंड बर्न, क्योंकि अभी हमने देखा कि उसकी कटाई होती है फिर उसके बाद जला दिया जाता है ना, इसको स्लैश एंड बर्न के नाम से भी जानते हैं। तो आपके सामने अगर स्लैश एंड बर्न आ गया, ठीक है, या फिर कह सकते हैं शिफ्टिंग Cultivation आ गया, ठीक है, तो ये सारे एक ही हैं, ठीक। तो इस तरीके से उसको जला दिया जाता है और इस वहाँ पर फर्टिलिटी मिल जाती है उसको उस ऐश से, और इस तरीके की खेती की जाती है, ठीक है। लेकिन एक टाइम के बाद, एक लंबे टाइम के बाद बार बार यही प्रोसेस जब चलता है तो फिर क्या होता है, जो लैंड हो, जो सॉइल होती है, ठीक है, उसकी फर्टिलिटी एक टाइम के बाद ख़त्म हो जाती है, ठीक है। क्यों हो जाती है? वो हो जाती है एक्सेसिव लीचिंग की वजह से, जिसकी वजह से क्या होता है कि एक्सेसिव लीचिंग की वजह से क्या होता है, जो सॉल्ट होता है सॉइल में, ठीक है, और जो कह सकते हैं मिनरल्स होते हैं सॉइल में, वो सारे बह जाते हैं, जिसकी वजह से अब लैंड जो है वो पूरी तरह से बैरन हो जाती है। जब लैंड बैरन हो जाती है तो ये लोग उस एरिया को छोड़ के फिर दूसरे एरिया को अपने लिए सर्च करते हैं और फिर वहाँ पर शिफ्ट हो जाते हैं। वहाँ कुछ दिन रहते हैं, साफ़ सफाई करते हैं जंगल की, और उसके बाद वहाँ पर वो खेती करते हैं। इसीलिए इसको शिफ्टिंग Cultivation कहा गया है, ठीक है। अब ये जो पेड़ों को काटने के लिए यूज़ करते हैं तो उस ये लोग यूज़ करते हैं लार्ज नाइफ्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, जिसको कि कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, ठीक है।
Machetes, machetes.
तो इसके द्वारा वो लोग क्या करते हैं कि जो पेड़ काटते हैं उसका, उसके लिए यूज़ करते हैं, किसी और मशीन का या किसी और चीज़ का यूज़ ये नहीं करते हैं इसके लिए, ठीक है। इरिगेशन के लिए ये लोग पूरी तरह से रेन पर ही डिपेंड रहते हैं, ठीक है। Depend on monsoon rain. Grow mainly, यहाँ पर मेनली क्या, मेनली क्या ग्रो किया जाता है, राइस हो गया, मेज हो गया, बनानाज हो गए एंड टैपियोका हो गया, ठीक है। लेकिन ये जो शिफ्टिंग Cultivation है, क्या ये सही है अगर देखा जाए? नहीं, ये पूरी तरह से वेस्टफुल है। देखा जाए तो जब जंगलों को नुकसान पहुंचाया जाता है, पहले तो उनकी कटाई की गई, नुकसान पहुंचाया गया, उसके बाद उनमें आग लगा दी जाती है। जब ऐसा होता है कि भाई उसको बर्न भी कर दिया जा रहा है तो वहाँ पर कितने सारे एनिमल्स रहते हैं, कितनी सारी बर्ड्स रहते हैं, तो उनका नुकसान होता है, ठीक है। तो ये देखा जाए तो प्लांट्स, एनिमल्स एंड बर्ड्स, इन सभी के लिए बहुत ही हार्मफुल होती है। तो अब हम लोग देखते हैं कि शिफ्टिंग Cultivation जो है वो किन किन जगहों पर किया जाता है, ठीक है। शिफ्टिंग Cultivation जैरे इन इंडोनेशिया, ठीक है, अमेजन बेसिन हो गया, ठीक है, जैरे बेसिन इंडोनेशिया में, Malaysia and other forest area within the tropics, इन जगहों पर की जाती है। इंडिया में देखा जाए तो इंडिया में कहाँ पर की जाती है? इंडिया में मोस्टली जो है वो कहाँ पर की जाती है, जो आपका ईस्ट की तरफ है उधर की जाती है मोस्टली, ठीक है, बाकी जगहों पे भी है।
अरुणाचल प्रदेश हो गया, नागालैंड हो गया, मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। इधर छत्तीसगढ़, झारखंड और also Andaman and Nicobar island जो है यहाँ पर की जाती है जूम Cultivation. अब इसको अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है, जैसे हम लोग क्या जूमिंग कहते हैं, ठीक है, जूम Cultivation, जूमिंग Cultivation, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें इंडोनेशिया में इसको लेडिंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चेना श्रीलंका में, रोका ब्राजील में, इन सेंट्रल एशिया, ठीक है।
मिल्पा।
तो इन अलग-अलग नामों से जाना जाता है। बट आप लोग जूम Cultivation हो गया, शिफ्टिंग Cultivation हो गया, स्लैश एंड बर्न हो गया, ये तीन बिल्कुल इसका नाम जो है वो याद रखिएगा। अब बात करते हैं Commercial farming, ठीक है। Commercial farming जैसा नाम से समझ में आ रहा है, कमर्शियल पर्पज से यहाँ पर फार्मिंग की जाती है, जो कि लार्ज स्केल में, यहाँ पर जो भी क्रॉप ग्रो की जाती हैं वो लार्ज स्केल में की जाती हैं, ठीक है। ग्रो ऑन लार्ज स्केल में इसको ग्रो किया जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए एक तो होता है कि लोग जो हैं वो सिर्फ अपने पर्पज़ से खेती करते हैं, ठीक है, उनके पास लैंड कम है, पुरानी टेक्निक्स जो है उसको अडॉप्ट करते हुए वो क्या करते हैं, सिर्फ अपनी ज़रूरत का जो है उतना ही ग्रो करते हैं, या फिर छोटी मार्केट्स जो है वहाँ पर बिक जाए इतना ही। लेकिन Commercial farming की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर जो ग्रो किया जाता है लार्ज स्केल पर किया जाता है, ठीक है। इसका जो यूज़ होता है, ठीक, तो उसको देखा जाए तो कंट्री में, क्योंकि अगर हम देखें भाई कितने लोग फार्मर्स हैं, ठीक है, फार्मिंग का काम कितने लोग करते हैं हमारी कंट्री में, पॉपुलेशन जो है वो कितनी है। अच्छा, जितने लोग फार्मिंग का काम करते हैं तो उसमें से कितने सारे ऐसे हैं जितना उनकी ज़रूरत है उतना भी उनके खेतों में नहीं होता, ठीक है। कितने सारे ऐसे हैं जिनका सिर्फ अपनी ज़रूरत का ही खेतों में उगा पाते हैं, ठीक है। अब उसके बाद बचे कमर्शियल वाले, जो कि क्या करते हैं, जो कि इस पर्पज़ से उगाते हैं, जो क्रॉप होती है उसको ग्रो करते हैं कि वो अपनी कंट्री में और बाहर की कंट्री में, ठीक है, नेशनल इंटरनेशनल दोनों लेवल पर इनको बेचा जा सके, इस पर्पज़ से क्रॉप ग्रो करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर लैंड का अगर हम लोग बात करें कि लैंड का साइज़ जो है वो क्या होना चाहिए, अगर कमर्शियल पर्पज़ से की जा रही तो वो बड़ी लैंड ही होना चाहिए। इनका मेन एम जो है वो क्या होता है, मेन एम इनका होता है प्रॉफिट कमाना, ठीक है। मेन एम क्या होता है, मेन एम होता है इनका प्रॉफिट कमाना। जैसे हम लोगों ने देखा कि जो लोग क्या करते हैं सिर्फ अपनी ज़रूरत का उगाते हैं, उनका मेन एम क्या है कि भाई उनकी फैमिली की ज़रूरत तक का जो है अनाज वो ग्रो कर ले। यहाँ पर क्या है, मेन एम जो होता है वो प्रॉफिट कमाना होता है, जिसके लिए क्या होता है मॉडर्न टेक्निक्स जो है उनका यूज़ किया जाता है। मॉडर्न टेक्निक्स यानी इरिगेशन के जो नए नए तरीके हैं उनको अडॉप्ट करना, सीड्स का यूज़ करेंगे तो अच्छे सीड्स का यूज़ करेंगे, ठीक है, कि जो क्रॉप हो वो अच्छी हो, ज़्यादा हो, ये पेस्टिसाइड्स का अच्छा खासा यूज़ करेंगे कि भाई कीड़े ना लगने पाए।
फर्टिलाइजर्स जो है उनका यूज़ काफ़ी मात्रा में करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप जो है वो ग्रो की जा सके और अर्न किया जा सके प्रॉफिट, ठीक है। अच्छा, इस तरीके की अगर हम लोग बात करें जो Commercial farming होती है, ठीक है, किन कंट्रीज़ में ये ज़्यादा होती है? भाई हमारे यहाँ अगर देखा जाए तो हमारी कंट्री में तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो Commercial farming के पर्पज़ से की जाती हैं, बाकी अगर देखा जाए तो लोग ज़्यादातर अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग ही ग्रो करते हैं। बट, बट कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर जो ग्रो किया जाता है वो Commercial पर्पज़ से ही ग्रो किया जाता है। इनमें अगर देखें तो आपका है यूएसए है, ठीक है, यूरोप है, कनाडा है, रशिया है, ऑस्ट्रेलिया है, ये सारी कंट्रीज़ जो हैं यहाँ पर Commercial पर्पज़ से बहुत ज़्यादा ग्रो किया जाता है, ठीक है। कौन-कौन से प्रोडक्ट्स होते हैं ज़्यादातर? ज़्यादातर देखा जाए तो इनमें एप्पल होता है। आपने देखा होगा जब आप मॉल वगैरह में जाते हैं तो एप्पल वॉशिंगटन, एप्पल अमेरिकन इस तरीके से लिखा हुआ होता है ना। तो एप्पल हो गया, फिर ग्रेप्स हो गया, मशरूम हो गया, ब्रोकली हो गया, कलीफ्लावर हो गया, ये सारी जो अ, कह सकते हैं वेजिटेबल्स, फ्रूट्स हैं, ठीक है, ये सारे क्या है Commercial पर्पज से इन जगहों पर ग्रो किए जाते हैं। चलिए बात करते हैं, जब Commercial farming की बात कर ही रहे हैं हम लोग तो यहाँ पर देख लेते हैं इंडिया में Commercial farming किन किन चीज़ों के लिए किन स्टेट से ज़्यादा होती है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। भाई इंडिया को अगर हम देखें तो यहाँ पर क्लाइमेट जो है, ठीक है, क्लाइमेट हो गया, वेदर हो गया, उसमें आपको वेराइटी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर अगर देखें तो हर तरीके की क्रॉप जो है वो ग्रो की जाती है। कुछ हिस्से में ज़्यादा है, कुछ हिस्से में कम है, वहाँ के वेदर के अकॉर्डिंग, लेकिन फिर भी यहाँ पर टाइप्स ऑफ वैरायटी जो है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है क्रॉप की, ठीक है। तो वन बाय वन यहाँ पर कुछ को हम देखते हैं कि कौन सी क्रॉप यहाँ पर Commercial पर्पज से ग्रो की जाती है किस स्टेट में, ठीक है। अब जैसे हम बात करें अनियन, अनियन हम देखें तो बहुत सारे स्टेट में यहाँ पर ग्रो किया जाता है इंडिया में, लेकिन Commercial पर्पज से देखा जाए तो कहाँ पर नासिक में बहुत ज़्यादा ग्रो किया जाता है। आते हैं ऑरेंजेस, ऑरेंजेस भी देखा जाए तो कई जगहों पर होता है, उनमें से आपका महाराष्ट्र है, सिक्किम है, इन जगहों पर ऑरेंज जो है वो Commercial पर्पज से ग्रो किया जाता है, ठीक है, कि उसको इम्पोर्ट और सॉरी उसको क्या किया जा सके, उसको अपनी कंट्री में और बाहर की कंट्री में दोनों जगह पर भेजा जा सके, यूज़ किया जा सके, ठीक है। फिर आता है cauliflower, cauliflower south West Bengal हो गया। एप्पल्स की बात करें तो एप्पल्स के नाम से तो हिमाचल जो है वो सबसे पहले माइंड में आता है, ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश हो गया एंड कश्मीर हो गया। अब बात करते हैं राइस, राइस में आपका है हरियाणा है, पंजाब है, ठीक है, उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, इन जगहों पर Commercial farming की जाती है, ठीक है, किसकी, राइस की। कोकोनट्स एंड स्पाइसेस की बात करें तो इसमें तो है, देखिए जब ब्रिटिशर्स यहाँ पर आए थे तो स्पाइसेस के लिए ही पहले आए थे केरला की तरफ, है ना, तो यहाँ पर वो ट्रेड के लिए केरला, कालीकट, ठीक है, तो यहाँ पर बात करें कोकोनट एंड स्पाइसेस, जैसे इसमें जिंजर एंड गार्लिक भी ले लेते हैं, तो ये ये चीज़ों की अगर देखा जाए क्रॉप जो है वो कहाँ पर ग्रो की जाती है, तो ये कमर्शियल पर्पज़ से केरला में बहुत ज़्यादा ग्रो किया जाता है। कोकोनट्स भाई के, केरला की तरफ अगर हम लोग जाएं या वहाँ का कोई सीन देखें तो कोकोनट ट्रीज़ जो है वो तो बहुत सारे दिखते हैं, लाइन से बिल्कुल भरे रहते हैं, है ना। अब बात करते हैं पोटैटोज़ जो कि वेस्ट बंगाल एंड महाराष्ट्र इन जगहों पर कमर्शियल पर्पज़ से ग्रो की जाती है। फिर आता है आपका कॉटन, डेक्कन प्लेट्यू, ठीक है। फिर है मैंगो, बिहार। मैंगो की तो बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। चलिए बात करते हैं Plantation farming. Plantation farming ये Commercial farming का ही एक रूप है, ठीक है। Plantation farming Commercial farming का ही रूप है, जिसमें कि जब क्रॉप जो है वो ग्रो की जाती है तो सिंगल क्रॉप लगाई जाती है। जैसे हम देखें जहाँ पर फूड ग्रेन्स वगैरह उगाए जाते हैं ना, तो आप देखेंगे कि एक जो प्लॉट में अगर बटा हुआ है तो एक प्लॉट जो है वो आपको एक चीज़ का दिखेगा, जैसे वीट का दिख गया, या फिर दो चार प्लॉट जो है वो एक साथ मिला के आपको वीट के दिख रहे हैं, फिर कुछ दूर पर आपको क्या है शुगर केन दिख रहा है, फिर कहीं पर आपको मस्टर्ड दिख रहा है, इस तरीके से दिखते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम देखें जितनी दूर आपकी नज़र जाएगी सिर्फ और सिर्फ आपको एक चीज़ ही दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, लार्ज एरिया में सिंगल क्रॉप ग्रो किया जाता है और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर क्या है कि मल्टीपल क्रॉप जो है वो नहीं ग्रो की जाती है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या ग्रो किया जाता है, कैश क्रॉप जो है वही ग्रो की जाती हैं, ठीक है। कैश क्रॉप्स ही यहाँ पर ग्रो की जाती है। तो इसको प्लांटेशन के तौर पे इसी को कहा जाता है प्लांटेशन के तौर पे कि एक लार्ज एरिया में एक ही चीज़ को केवल ग्रो किया जाता है यहाँ पर, ठीक है। सिंगल क्रॉप ग्रो करना मतलब कि एक ही तरीके की फसल जो है वो पूरी जगह पे उगाई जाती है। जैसे हम लोग देखें, हम लोग क्या जो अदर फार्मर्स होते हैं, ठीक है, वो क्या है फूड ग्रेन्स, ठीक है, कि उसमें बहुत सारी वेराइटीज़ हैं, कहीं वेजिटेबल्स भी हैं, कहीं फ्रूट्स भी हैं, फूड ग्रेन्स हैं, उनको वो ग्रो कर रहे हैं। अगर हम लोग प्लांटेशन की बात करें तो वहाँ पर हम देखेंगे एक ही चीज़ जो है उसी को पूरा ग्रो किया जाता है, ठीक है। क्वालिटी कंट्रोल यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि इसकी डिमांड जो होती है, जो ये कमर्शियल क्रॉप, ये Plantation farming वाली जो क्रॉप्स होती हैं, ठीक है, तो इनकी डिमांड नेशनल इंटरनेशनल दोनों लेवल पे होती है, तो इसलिए इसकी क्वालिटी कंट्रोल जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, क्योंकि क्वालिटी अच्छी होगी तभी चीज़ें जाएंगी, ठीक। क्रॉप प्रिपेयर्ड इन नर्सरीज, ठीक है, नर्सरीज होती हैं वहाँ पर इनके छोटे छोटे पौधे जो हैं वो तैयार हो जाते हैं, उसके बाद इनको प्लांटेशन में लाकर लगाया जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखा जाए तो सारा काम ज़रूर वो देखा जाए तो एक बागान जो होता है, ठीक है, प्लांटेशन जो होता है, तो क्या है, आसमान के नीचे खुले में काम हो रहा है, लेकिन पूरा काम बिल्कुल ऑर्गेनाइज्ड मैनेज्ड तरीके से होता है, जैसे कि एक फैक्ट्री में होता है। जैसे जिस काम के लिए जो फिक्स है वो वही काम करेगा, ठीक है, इसके लिए स्किल्ड लेबर वगैरह चाहिए होते हैं, ठीक। तो पूरा काम जो है मैनेज तरीके से होता है। लार्ज अमाउंट मनी जो है वो इसमें बहुत ज़्यादा चाहिए होती है, मतलब जब प्लांटेशन जो है वो तैयार करना है तो मनी जो है वो अच्छी खासी होनी चाहिए, क्योंकि साइंटिफिक जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उनका भी यूज़ किया जाता है। इसके अलावा स्किल्ड लेबर भी चाहिए, ठीक है, बाकी अदर खर्चे हैं वो सारी चीज़ें चाहिए, एक बड़े एरिया में इसको ग्रो करना है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर लार्ज अमाउंट ऑफ मनी जो है वो चाहिए।
यहाँ पर काम देखा जाए, ठीक है, जो आपने देखा होगा कि जो ये प्लांटेशन वाला एरिया होता है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, सारे काम जो है वो उसी जगह पर ही होते हैं, प्लांटेशन में ही। जैसे क्रॉप जो है वो ग्रो की गई, वहीं पर ग्रो की जाती है, ठीक है, उसके बाद उसकी कटाई छटाई जो है, फिर आगे उसका जो प्रोसेस है वो सारा कुछ वहीं पर होता है। यहाँ तक कि इसकी पैकिंग जो है वो भी इन्हीं प्लांटेशन एरिया जो होता है इन्हीं जगहों पर ही होती है, जिसको कहा जाता है स्टेट, ठीक है, जहाँ पर प्लांटेशन जो होते हैं वहीं पर ही सारा प्रोसेस होता है, उसको कहा जाता है स्टेट, ठीक है। कनेक्टिविटी की बात हम लोग करें तो कनेक्टिविटी इनकी बहुत अच्छी होती है। इनकी कनेक्टिविटी रेलवे से, रोड से, मेन सिटीज़ से, टाउन से, इन सभी से होती है भाई, तभी क्या है सामान जो है वो एक जगह से दूसरी जगह पर जा सकेगा, ठीक है। तो कनेक्टिविटी इनकी बहुत अच्छी होती है। हाईली स्किल्ड लेबर्स होते हैं, ठीक है, हाईली स्किल्ड लेबर्स जो है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। क्यों? अब जैसे हम बात कर लेते हैं टी प्लांट्स की, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें इसमें अभी दिखेंगी, बट टी प्लांट्स की बात करें तो टी प्लांट्स जो होते हैं जब उनको क्या करा जाता है, तोड़ा जाता है, तो बस ऊपर की जो सॉफ्ट लीव्स होती है उनको ही तोड़ा जाता है, ठीक है। तो अब इसके लिए किसी को भी लगा देंगे तो बस उसको तो यही दिखेगा कि बस लीव्स तोड़नी है, वो कहीं से भी लीव्स जो है वो तोड़ने लग जाएगा। बट यहाँ पर क्या है, केवल सॉफ्ट लीव्स जो है वो तोड़ी जाती हैं, इसीलिए स्किल लेबर चाहिए होते हैं। और ख़ासतौर से इस काम के लिए जो विमेन होती हैं उनको रखा जाता है कि सॉफ्टली वो उसको निकालेंगी। कॉमन इन कहाँ पर कॉमन है, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल कंट्रीज जो है एशिया एंड अफ्रीका की, वहाँ पर ये कॉमन है। इंडिया को Plantation farming जो है इससे इंट्रोड्यूस कराने वाले थे ब्रिटिशर्स। जब वो ब्रिटिशर्स यहाँ पर आए, यहाँ की इकॉनमी जो है पूरी तरीके से उन्होंने अपने हाथ में ले ली, तो जो प्लांटेशन है इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट है, तो यहाँ पर उन्होंने इसको कराना शुरू किया। और उसके बाद इसको एज अ ट्रेड वो यूज़ करते थे, यहाँ से अदर कंट्रीज़ को भेजा करते थे और सारा प्रॉफिट जो होता था वो उनका होता था और वो खर्च कहाँ होता था, उनकी कंट्री के लिए ही खर्च होता था, ठीक है। तो introduce in Indian subcontinent by British, ठीक है, तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ब्रिटिशर्स जो थे उनके द्वारा इनको इंट्रोड्यूस कराया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, हम लोग देख रहे हैं कि प्लांटेशन जो है वो अच्छे खासे लोग वहाँ पर चाहिए होते हैं, बहुत सारे लोग चाहिए होते हैं। तो एक तरीके से प्लांटेशन जो है देखा जाए तो ये एक तरीके से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है जहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को जॉब जो है वो मिल सकती है, ठीक है। Practice in parts of India, ठीक है, इंडिया में, श्रीलंका में, इंडोनेशिया में, मलेशिया में, फिलीपींस में, इन जगहों पर Plantation farming जो है वो की जाती है अगर हम लोग इंडियन सब कॉन्टिनेंट में देखें तो, ठीक है। इनकी मेन जो क्रॉप्स होती हैं वो क्या होती हैं, टी है, कॉफ़ी है, बनाना है, बनाना यहाँ पर नहीं लिखा है बट बनाना है, रबर है, कोकोआ है, कोकोनट है, शुगर केन है, ये सारे। इसके अलावा कॉटन भी इसी कैटेगरी में आता है प्लांटेशन, क्योंकि जहाँ पर कॉटन जो है कमर्शियल पर्पज से जब जहाँ पर ग्रो किया जाता है वहाँ पर पूरा लाइन से क्या होगा, कॉटन ही होता है, ठीक है। तो कॉटन भी इसी में आता है। चलिए बात करते हैं Mixed farming. Mixed farming जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है कुछ मिला जुला होगा, तो यहाँ पर मिला जुला क्या होता है? मिला जुला यहाँ पर ये होता है कि यहाँ पर क्या होता है, एक ही फार्म जो होता है वहाँ पर जो क्रॉप है वो भी ग्रो की जाती है, साथ ही साथ उसी जगह पर एनिमल्स जो हैं वो भी पाले जाते हैं। एनिमल्स जैसे जिनसे डेयरी प्रोडक्ट्स जो हैं वो मिल जाते हैं, ठीक है, तो ऐसे एनिमल्स यहाँ पर पाले जाते हैं। कई बार क्या होता है, यहाँ पर पोल्ट्री जो है वो भी रखी जाती है। पोल्ट्री मतलब मुर्गी पालन जो है ये भी यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। इस तरीके से क्या होता है, जो भी लोग ये Mixed farming करते हैं इनके पास टू सोर्स ऑफ इनकम आ जाते हैं। भाई एक इनकम इनके पास क्रॉप से आ रही है, दूसरी इनकम भाई इन्होंने पशुपालन कर रखा है, ठीक है, कि इन्होंने एनिमल जो है वो रखे हुए हैं तो उनसे मिल रहा है, ठीक। तो इनके पास दो सोर्स ऑफ इनकम हो जाते हैं। उसका फ़ायदा ये रहता है कि भाई अर्निंग जो है, प्रॉफिट जो है वो ज़्यादा होता है, और बाई चांस एक चीज़ अगर ख़राब हो गई तो दूसरा सोर्स उनके पास इनकम का रहेगा ही। जैसे कई बार होता है फसल ख़राब हो गई लेकिन उनके पास एनिमल्स हैं तो वहाँ से सोर्स ऑफ इनकम जो है वो उनके पास आता रहेगा। कई बार ऐसा होता है जैसे हम लोगों ने बात किया कि भाई पोल्ट्री भी इसमें आती है, तो क्या हुआ कि जैसे बर्ड बर्ड फ्लू जो है जब वो फैलता है तो होता है कि भाई इस समय क्या है कि जो चिकन वगैरह है इस टाइप की चीज़ें जो है वो ना यूज़ की जाए, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि वहाँ से सोर्स ऑफ इनकम जो है वो कम होने लगती है, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने क्रॉप जो है वो ग्रो कर रखी है तो वो क्या है वहाँ से उनके पास सोर्स ऑफ इनकम जो है वो बना हुआ है, ठीक है। मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ जो हैं उनका यहाँ पर यूज़ किया जाता है। जैसे हम बात करें मशीनें जो हैं, ठीक है, जो कि क्रॉप ग्रो करने में यूज़ होती हैं उनका यूज़ होता है, अच्छे सीड्स का यूज़ होता है, फर्टिलाइज़र्स हो गए, पेस्टिसाइड्स हो गए, इनका अच्छी खासी क्वांटिटी में यूज़ किया जाता है। इसके अलावा भाई इनके पास एनिमल्स हैं तो फिर इनके पास एनिमल मैन्योर जो है, मतलब इस तरीके की जो खाद होती है वो इनसे मिल सकती है, तो वो भी उसका भी यूज़ हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि यहाँ पर हेल्प होती है किसमें, सॉइल इरोजन जो है उसको कम करने में। जैसे अगर हम देखें जहाँ पर भी ग्रेजिंग होती है तो जो एनिमल्स होते हैं उनके जो हूफ्स होते हैं, उनके जो खुर होते हैं, उससे क्या होता है सॉइल उखड़ती जाती है। आपने देखा होगा ना कहीं, तो उससे क्या है सॉइल जो है वो उखड़ती जाती है, तो इससे सॉइल इरोजन होता है। अब यहाँ पर क्या है प्लांट्स भी लग गए, एनिमल्स भी हैं, तो एनिमल्स जो है उनके लिए फॉडर भी मिल जाता है, और दूसरी तरफ ये है कि पेड़ पौधे लगे होने की वजह से सॉइल इरोजन जो है वो कम कम होता है, ठीक है। तो rotation of crops and conservation of water इसमें भी हेल्प मिलती है, ठीक है, किससे, Mixed farming से, ठीक है। यूज क्रॉप रेसिड्यू, रेसिड्यू क्या होता है, क्रॉप रेसिड्यू क्या होता है, क्रॉप रेसिड्यू जब कोई क्रॉप जो होती है उसको काट लिया जाता है, ठीक है, तो क्या होता है उसको जड़ से तो निकाला नहीं जाता हर क्रॉप को। जैसे आपका रेडिश है, रेडिश क्या है, रेडिश को तो निकाल लिया गया, लेकिन जो चीज़ें ऊपर होती हैं, ठीक है, जो चीज़ें ऊपर उगती हैं उसको क्या है, उसका कुछ पोर्शन जो होता है वहाँ से उसको काटा जाता है, बाकी का पोर्शन जो है वो खेतों में ही रह जाता है, ठीक है, उसे कहते हैं क्रॉप रेजिड्यू। जैसे हम बात करें गेहूँ वगैरह हो गया, वीट हो गया, ठीक है, इन सबको क्या है, इन सभी को काट लिया जाता है।
इसका लेकिन कुछ पार्ट जो है वो रह जाता है मिट्टी के साथ ही, तो क्या है पैरों में भी लगता है। तो ऐसे में क्या है, जब इनके पास एनिमल्स हैं तो वो इनकी ग्रेजिंग के काम आ जाता है, तो उससे एनिमल्स का भी काम हो जाता है और खेत जो है वो भी साफ हो जाते हैं, ठीक है। तो क्रॉप रेजिड्यू जो है उनका यूज़ इस तरीके से हो जाता है। इसके अलावा बाई चांस अगर वहाँ पर भाई जो एनिमल्स हैं उनको ग्रेजिंग नहीं कराई गई तो क्रॉप रेजिड्यू जो है उनका ये एज अ कह सकते हैं कंपोस्ट उसमें यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। इस तरीके की Mixed farming हम लोग देखें तो यूएसए, यूरोप, इन जगहों पर बहुत ज़्यादा की जाती हैं, ठीक है। इंडिया में देखा जाए तो इंडिया में बहुत छोटे लेवल पर होती है, जैसे हिमालयाज़ हो गए, ठीक है, कुछ ही एरियाज़, हिमालय के भी कुछ एरियाज़ में ऐसी क्रॉप जो है, ऐसी क्या मिक्स, Mixed farming जो है वो की जाती है, ठीक है। अब इस तरीके की जो फार्मिंग होती है तो रेयरिंग ऑफ कैटल, यहाँ पर क्या है, कैटल जो है वो पाले जाते हैं जिनसे कि उनको डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह मिलते हैं, ठीक है। बी जो है ये भी रखी जाती है किस चीज़ के लिए, हनी के लिए, ठीक है। इसके अलावा मशरूम्स हो गए, डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए, ये सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ ऐसी फार्मिंग से मिलते हैं। तो बच्चों इस तरह हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। मिलते हैं next chapter at LearnoHub. LearnoHub free है पर बेस्ट है।